नमस्कार बहुत स्वागता आपका सूप्रवात राजस्थान में मैं हूँ आपके साथ शुती शिवास्ता और मैं हूँ आपके साथ आयूशी गुपता बुलिटे की शुरवात बड़ी खबर के साथ करेंगे जोदपुर से बड़ी खबर सामने आ रही है प्रेयंका प्रेयंका विश्णोई का मौत का मामला है हाला कि जब इनका तव्यत जादा बिगड़ गई थी उसके बाद से इनको जोदपुर के वसंद्रा हॉस्पिटल में शिट कराए गया था परिजनों के तमाम गंभीर आरोप थे विश्णोई समाज जब पोस्माटम करने की बात प्रदर्शन किया जा रहा था और आरोपो के आधार पर एसडियम प्रियंगा विश्णोई के ससूर ने जो आरोप लगाये थे कि अनेस्थीजिया का डोस जादा हो गया था इस वज़े से बॉनी के पार्ट्स काम करना बंद कर दिये गये थे जादा खून बह गया था शरी प्रदर्शन किया था और आज जाज कमिटी सरकार को अपनी रिपोर्ट पेश करेगी अब देखना होगा कि जाज कमिटी जो सरकार को पेश की जाएगी उसमें क्या कुछ रहता है फिलार बड़ी कबर आपको जोदपूर से बता रहा है तो यह बड़ी जानकारी आपको पूर्श से दे रहे हैं बड़ी कबर आपको जोदपूर से बता रहा है पोस्पार्टम रिपोर्ट का अधियन क्या गया है आज जो कमिटी बनाई गई थी पांस अदसे की वो आज कमिटी अपनी रिपोर्ट जाज रिपोर्ट सरकार तक पहुचाएगी मामला तूर पकड़ता हुआ तब दिखाई पड़ा था जब स्टीम प्रियंगा विश्णोई की तब्यद बिगड़ी और उसके बाद जोदपूर के वसंदरा हॉस्पिटल के बाद से सिंधे इनको एहंदाबाद ले जाए गया बीते बुदवार को इनका निधन हुआ उसके बाद से विश्णोई समाज लगातार उनमें रोश व्याप था परिजन लगातार गभीर आरोप लगा रहे थे कलेक्टर ने आरोप के अधार पर पांच सदस्या कमिटी बनाई थी कमिटी ने रिपोर्ट स्वाप पी और उसके बाद से आज वही रिपोर्ट आपको बता दे पोस्माटम रिपोर्ट अध्यन करने के बाद अपनी सरकार को रिपोर्ट कमिटी के द्वारा स्वापी जाए आपको बता दे की कमिट्टी के डॉक्टर्स ने जोदपूर पहुँच करके जो है जाच की थी और पोस्पॉर्टम रिपोर्ट का अध्यान किया गया अब बाद जापूर से बड़े खबर की जापूर में आयोजित होने जा रहा आईफा अवोर्ड डियाकुमारी की मौजूदगी में एमो यू होगा तो आपको बता दे की राजधानी में तीन दिन जो है बॉलिवूड सेलिब्रिटी जुटेंगे इस वक्क की ये बड़ी अपडेट आपको दे रहा है तो जापूर में जो है आईफा अवोर्ड आयोजित होगा जिसमें डिप्टेस एम दियाकुमारी की मौजूदगी में MOU होने वाला है और राजधानी में तीन दिन ऐसा बताया जारा जब बॉलिवूड सेलिब्रिटी यहां पर जुटेंगे बॉलिवूड सेलिब्रिटी जो है इसमें शामिल होंगे जैपूर से आपको ये बड़ी अपडेट दे रहा है जैपूर में जो है इस बार आईफा अवार्ड होने जा रहा है और इस अवार्ड में जो है तमाम बड़े सेलिब्रिटी शामल होंगे राजस्थान है इसलिए जैपूर को वो केंद्र बिंदू बनाये जा रहा है सेंटर पॉइंट या राजस्थान को सेंटर पॉइंट बनाये जा रहा है ताकि लोगों का ध्यान जैपूर और राजस्थान के तमाम उंजिलों में राजस्थान में जाए ताकि जो राइजिं है मौजूदा सरकार का उसको और उसमें मजबूती आ जाए इस वज़े से भी मान सकते हैं कि जैपूर में जो आईफा अवार्ड आयोजित हो रहे जा रहा है वो बेहद ही महतुपूर और उसको लेकर खासा त्यारियां भी की जाएंगी क्योंकि डिप्टी सीम दिया कुमारी की मौजूदगी में मौयू सायन होगा उसके बाद आईफा अवार्ड आयोजित किया जाएगा राजधानी में तीन दिन तक बॉलिवूट सेलिबिटी सितारे आपको नज़र आएंगे और जयापूर से बड़ी खबर आपको बता दे राजधान जयान सभाद जयापूर की ओर से सामुहिक शमापना समारो का आयोजन सीस्की मिस्थित मावेर स्कूल में आयोजित होने जा रहा है सामुहिक शमापना समारो है सामोहिक छमापन कारकर में मुखे मंत्री भजनलाल शर्मा शुर्कत करेंगे आज सुबा सारे नौ बजे मुखे मंत्री कारकर में पहुचेंगे बड़ी खबर आपको इस बक्ती बता रहे हैं जैल सबाद जैपूर की योड़ से इस सामोहिक छमापना समारो आयोजित किया जा रहा है जिसमें बतार मुखे मंत्री आतिती के तौर पर मुखे मंत्री भजनलाल शर्मा आएंगे और उसके बाद से सुबा सारे नौ बजे का ये कारकर में बताया जा रहा है बड़ी काबर इस वक्ती है और बड़ी काबर आपको बताते चलें कि पियाजीडी में सबसे बड़ी प्रशासनिक स्वज़री की तयारी की ज़ारी आधिकाश मुखे अभियंताओं के तबादले होंगे तो ये बड़ी अपडेट आपको दे रहा है नेक एडर रिस्ट्रक्टर के अनुसार जो है न्युक्ती देने की तयारी है सी संदीप शर्मा को बड़ी जिमेदारी दी जा सकती है सी एवं सहसचीप प्रशासन की जिमेदारी इनको मिल सकती है तो ये बड़ी जानकारी आपको दे रहा है तमाम नाम इसमें आएंगे मनीश बेनिवाल को जैसे C.E.N.R.W. की जिमेदारी मिल सकती है तो महीं देवराज सुलंकी को C.E. जोदपूर का जिम्मा दिया जा सकता है जोदपूर C.E. नीरज मातूर का जैपूर तबादला हो सकता है और उस क्रम में आगे बढ़ते हुए उदपूर स्पेशल प्रोजेक्ट में भी पहली बार C.E. को न्यूकती हो सकती है और पहली बार C.E. जाइका एवं विट्ट पोशित हो न्यूकती हो सकते हैं तो यह बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं जुलदाय प्रिश्वासन ने तबादला सूची तयार की है C.E. मो से जल्द तबादला सूची को हरी जंडी मिल सकती है यह बड़ी अपडेट इस वक्त की आपको दे रहे हैं जहां पर आपको बता दे कि जोटपूर C.E. नी सबसे बड़ी अपडेट आपको देना है प्रशासनिक सर्जरी की जो तैयारी है वो चल रही है और वैसे भी देखा गया कि प्रशासनिक सर्जरी सबसे ज़ादा महतुपूर मानी जा रही है और प्रदेश में साथ सीटों पर होने वाले उट्चनाओं से पहले कॉंग्रेस फुल फॉर्म में नजर आ रही है कॉंग्रेस ने तैय किया है कि वो साथ सीटों पर साथ अंक के मुताबिक ही त्यारी करेगी और इसके तहट कॉंग्रेस अगले साथ दिन प्रदेश की साथ सीटों के लिए मंडल इस्तर पर जाएगी और भजला सरकार की नौ महिने की नाकामिया गिनाएगी देखे उप्चुनाओं के लिए कॉंग्रेस का सेवन फॉर्मूला साथ दिन में साथ सीटों पर जाएगे कॉंग्रेस के साथ प्रभाद जनता के सामने गिनाएगे सरकार की खामिया लोगसबा चुनाओं में बेहतर प्रदर्शन करने वाली कॉंग्रेस उप्चुनाओं से पहले पूरे आत्म विश्वास में दिख रही है उप्चुनाओं की त्यारी के तहट कॉंग्रेस की रणनीती भी अलग नज़र आ रही है कॉंग्रेस ने फैसला किया कि वो अगले सात दिन में मंडल इस्तर पर जाएगी और सरकार के पिछले 9 महीने के कारिकाल की खामिया गिनाएगी ऐसा करके कॉंग्रेस जनता के विश्वास के लिए वोट हासिल भी करना चाहती है कॉंग्रेस अगले साथ दिन हर एक मंदल अधिक्ष के साथ बैठक करेगी सभी साथ सीटों के लिए सुझाव तयार किये जाएंगे इसके अरामा कॉंग्रेस सभी साथ सीटों पर खुद ही फोकस करेगी जिसमें गड़बंदन वाली दोनों सीटे भी शामिल है राजस्तान में आगामी विधान साभा चुनाव के अंदर कॉंग्रेस साथ सीटों के उपर अगले साथ दिन में 77 मंदल पर खास अभ्यान चलाने वाली है यहां पर गरास रूट लेवल पर कॉंग्रेस बड़ा अभ्यान चलाते हुए जनता के सामने जो सरकार के वादे थे उनको याद दिलाएगी और जनता की उमीदों पर सरकार कहां कहां नाकाम हुई ये भी याद दिलाएगी कॉंग्रस के साथ बिजेपी की कोशिश है कि प्रदेश में होने वाले उप्चुनाओं में वो अच्छा प्रदर्शन करे कॉंग्रस अपनी रणीती के तहत उन वादों पर फोकस करेगी जो पूरे नहीं किये हैं कॉंग्रस सरकार को आपदा प्रबंधन महीना अपराज समेट कई मुद्दों पर घेड़ने की त्यारी कर रही है हमारे प्रदेश के प्रबारी और जिलाद देक्स प्रतेएक मंडल के अंदर साथ दिन के अंदर अंदर प्रतेएक मंडल में सातुं विदान सभा में सततर जो मंडल है उन सततर मंडलों में स्विम जाकर के और मंडल के पदादिकारी और कारियकरताओं के साथ में चर्चा करेंगे, कॉंग्रेस पार्टी के संटन को बश्कूत करेंगे और वो जो सुझाव लाकर के देंगे उसके हिसाब से प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी अमुक्त हैंगे इस खास स्यारी में सभी 77 मंडल पर प्रदेश प्रभारी खुद जाएंगे जिसमें जिला अध्यक्ष, मंडल की पदाधिकारी और कारिकरताओं के साथ में चर्चा करेंगे वहाँ से मिले फीडबैक के अधार पर प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी सभी सीटों के लिए एक रिपोर्ट त्यार कर रणीते त्यार करेंगे आज हमारा एक एक कॉंग्रेस का वर्कर उन लाक्तों में जाकर कंस्टिट्टिट्रिंस में जाकर काम करेंगे और जो मंडल हैं उन में जाकर मेटिंग्स करेंगे और हमारे जो इन चार्ज लगाएगे हैं वो उन सभी मेटिंग्स में जाएंगे और मैं निश्चर रूप से कहता हूँ कि जो राजस्तान की सरकार का हलात हैं हम साथों की साथों सीटें चीट कर देख राएंगे और कॉंगर्स और मजबूद पहले से भी ज़्यादा मजबूद होगे प्रदेश की जिन साथ सीटों पर उप्चुना होगा उनमें ख्यूमसर, 84, सलूंबर, रामगर, देवली उनियारा, दौसा और जुनजुनु शामिल है अब देखना होगा कि सेवन फॉर्मूला के जरिये कॉंगर्स मदाता के मन में विश्वास के बीज वो पाती है या फिर नहीं प्रदेश में 84 और खीवसर जैसी सीटों के उपर जो गटबंदन की इस्तिती बंतीवी नदर आ रही थी उसको लेकर के भी कॉंग्रेस ने इस्तिती स्पष्ट कर दिये कि फिलहाल हम अपने केडर के साथ में पूरी ताकस से तयारी कर रहे है रही बात गटबंदन की तो आ रही थी दस